हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania With Ankur में। जैसा कि आज SBI PO mains का एग्ज़ाम था और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने आज SBI PO mains exam दिया है। एग्ज़ाम के लेवल की बात करें तो उम्मीद तो किसी को नहीं थी कि SBI PO mains कहीं से भी आसान देखने को मिलेगा और आज SBI PO mains का जो लेवल देखने को मिला है वो डिफ़िकल्ट और टाइम कंज्यूमिंग देखने को मिला है। SBI PO mains मतलब कि टेस्ट क्रिकेट कि कौन सी बॉल आपको खेलनी है और कौन सी बॉल आपको छोड़नी है, मतलब क्वेश्चन का सिलेक्शन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था आज के एग्ज़ाम में, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चंस काफ़ी डिफ़िकल्ट थे जो छोड़ने लायक थे और जो क्वेश्चन करने लायक थे वो कहीं ना कहीं काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग थे। अब अगर good attempt की बात करें तो क्वांट का लेवल बिल्कुल डिफ़िकल्ट और टाइम कंज्यूमिंग, तो 10 से 15 के बीच में अगर आपके क्वांट में अटेम्प्ट हैं तो ये अच्छे अटेम्प्ट माने जाएंगे। रीजनिंग में वही मतलब कि डिफ़िकल्ट और टाइम कंज्यूमिंग, तो रीजनिंग में 15 मतलब कि 15 तक या 15 प्लस आपके हैं तो बिल्कुल रीजनिंग में अच्छे अटेम्प्ट माने जाएंगे। जीए की बात करें तो जीए का लेवल बिल्कुल भी आसान देखने को नहीं मिला आज के एग्ज़ाम में। काफ़ी क्वेश्चंस मॉडरेट दे, मॉडरेट देखने को मिले, काफ़ी क्वेश्चन डिफ़िकल्ट भी देखने को मिले हैं, इनडायरेक्ट क्वेश्चन भी काफ़ी सारे देखने को मिले हैं आज के एग्ज़ाम में। तो जीए में अगर 16 प्लस आपके हैं तो बहुत अच्छे अटेम्प्ट माने जाएंगे। और इंग्लिश की बात करें तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की इंग्लिश उतनी अच्छी नहीं होती है, तो वो सोचते हैं कि एक्यूरेसी के साथ बना कर आएँ, चाहे थोड़े से कम अटैम्प्ट हों। तो इंग्लिश में 16 प्लस आपके हैं तो इंग्लिश में अच्छे अटैम्प्ट माने जाएंगे। अब ओवरऑल एक good attempt की बात करें तो इसमें थोड़ा सा कहना मुश्किल है, क्योंकि क्वेश्चन की संख्या देखी जाए तो अलग-अलग है। सेम क्वेश्चन की संख्या होती है तो थोड़ा सा कहना आसान होता है, क्योंकि अगर एक उदाहरण के रूप में देखा जाए कि कोई स्टूडेंट 70 अटैम्प्ट करके आया है, उसमें किसी के क्वांट और रीजनिंग में जाना होंगे, ठीक है, और किसी के जीए और इंग्लिश में ज़्यादा होंगे। अब जिनके क्वांट और रीजनिंग में ज़्यादा होंगे तो कहीं ना कहीं उनको नंबर ज़्यादा मिलेंगे। तो ओवरऑल कहना थोड़ा सा मुश्किल है। बाकी आज जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपके टोटल अटेम्प्ट कितने हुए हैं, सब्जेक्ट वाइज आपके क्या-क्या अटेम्प्ट हुए हैं और क्वांट और रीजनिंग में आपने कितने कितने अटेम्प्ट बनाए हैं। अगर जीए के आपको क्वेश्चन याद हैं तो जीए के क्वेश्चन भी आप कमेंट में ज़रूर बताएँ। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।